नमस्कार, मैं संजीव कुमार। केवल एक बात बदलकर सब कुछ बदल सकता है। पावर ऑफ वन थिंग, अर्थात एक बात की शक्ति। इस पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर रैंडी कार्लसन और अनुवाद किया है परेश शिरढोणकर महोदय ने। इसके महत्वपूर्ण अंशों को मैं आपके समक्ष संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। लेखक के अनुसार जब आप किसी बड़ी समस्या और उससे उत्पन्न तनाव से घिरे हों और असहाय महसूस कर रहे हों तो इसका एकमात्र उत्तर उद्देश्यपूर्ण जीवन है। आप अपने जीवन की पूर्ण ज़िम्मेदारी लें, स्थिति के अनुसार स्वयं को नियंत्रित करें, अन्यथा कोई अन्य व्यक्ति या वस्तु आपके जीवन पर कब्जा कर लेगा। जीवन में बड़े बदलाव रातों रात नहीं होते। इसके लिए आपको हर दिन एक काम आवश्यक रूप से करना होता है, जिससे प्रतिदिन आप अपने लक्ष्य की ओर एक कदम बढ़ाते हैं। असफलता के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन सफल होने का एकमात्र तरीका उद्देश्यपूर्ण जीवन ही है। सर्वप्रथम इस चीज़ को पहचानो कि उसे किस चीज़ से सबसे ज़्यादा तनाव होता है। फिर देखते हैं कि उस तनाव को ख़त्म करने के लिए वन थिंग का उपयोग किस प्रकार किया जा सकता है। लेखक कहते हैं, कई वर्षों से काउंसलिंग करते हुए मैंने अनुभव किया कि लोग अपने कर्तव्यों और काम के बोझ तले डूब जाते हैं, जिससे वह अपने लक्ष्य की ओर आगे नहीं बढ़ पाते। दस, बीस, तीस वर्षों तक वे बिना किसी परिवर्तन के उसी प्रकार अपना कार्य करते रहते हैं। अतः उन्हें लगता है कि इसे बदलाव, इसे बदलना संभव नहीं है।
जब हमारे सामने कोई बड़ा लक्ष्य या उद्देश्य होता है तो सर्वप्रथम उस बड़े कार्य को छोटे छोटे कार्यों में बांट देना चाहिए और प्रतिदिन एक कार्य को चरण दर चरण पूरा करें। प्रतिदिन एक कार्य पूरा करने से हमें उसके पूर्ण होने की आशा और विश्वास मिलता है। हमारा आत्मविश्वास बढ़ता है और हम अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने के लिए स्वयं को प्रेरित महसूस करते हैं। अर्थात इससे स्थिति में भी सकारात्मक बदलाव होता है। कोई भी इंसान एक साथ सारे बदलाव नहीं ला सकता। जो चीज़ हमारे नियंत्रण में है, उसको ध्यान में रखते हुए उसमें बदलाव करना ज़रूरी है और उसमें इतनी अधिक स्थिरता हो कि उस उन्नत संस्करण की हमें आदत पड़ जाए। पानी की एक एक बूंद जमा हो तो उससे तालाब बन जाता है। यदि आप एक भी सिक्का बचाते हैं तो आपके पास एक बड़ी राशि जमा हो जाती है। हर छोटे काम को लगातार किया जाए तो कुछ समय बाद उसमें बड़ा फ़ायदा नज़र आने लगता है। अपने व्यवहार में थोड़ा सा बदलाव लाकर इन समस्याओं से निजात पाया जा सकता है। सचेत रूप से सतत किया गया एक छोटा सा कार्य निश्चित रूप से आपकी जीवन की गुणवत्ता में वृद्धि करेगा। डॉक्टर रैंडी कार्लसन। एक छोटा सा काम करें, अपने जीवन का लक्ष्य निर्धारित करें, क्योंकि जिन मनुष्यों के जीवन में कोई उद्देश्य या लक्ष्य होता है, वे जीवन में सफल होते ही हैं। एक सफल व्यक्ति सिर्फ़ एक अच्छी भावना नहीं, बल्कि एक अच्छे उद्देश्य के साथ काम करता है। यदि आपकी कल्पनाओं को कार्य का साथ नहीं मिला तो बदलाव पूर्णतः संभव नहीं हो सकता।
एक समय में एक ही काम करना चाहिए और दूसरों से बेहतर करना चाहिए। फिर वह काम भले ही खेत में बुआई करने का, करने जितना छोटा ही क्यों न हो। वह काम सदैव इस बात को ध्यान में रखकर करना चाहिए। मानो आपको उस काम में महारत हासिल हो। आगस्टीन ओजी मंडिनो, बीसवीं शताब्दी के प्रेरणादायी शिक्षक। धन्यवाद, नमस्कार। शेष अगले अंक में।